Good morning students, class first subject है आपका English, English में आज हम परेंगे रीड करेंगे चैप्टर 10, चैप्टर 10 में है Courage, आज हम करेंगे के बारे में रीड करेंगे, करेंगे में स्वता साहस there was a small town called Nandigiri there was a river in this town a bridge was built on the river one day a small boy named Harz was walking near the trailing of the bridge Harz saw some people crossing the river on a boat soon he saw the boat thumbling in the water there was a small town called Nandigiri there was a small town called Nandigiri there was a river in this town a bridge was built on the river and there was a brick found a bridge one day a small boy named Harz was walking near the trailing of the bridge एक दिन एक छोटा बच्चा जिसका नाम हर्स था वो किया ब्रिज की रेलिंग के पास तहल रहा था हर्स था some people crossing the river on a boat हर्स ने देखा कि कुछ people boat की सहाथा से नदी को पार कर रहे थे Soon he saw the boat thumbling in the river Soon जल्दी उसने देखा कि जो नाव थी boat थी वो पानी में क्या है थम्पलिंग का मतलब क्या है वह एक तरीके से उसने डूबने लगी थी पानी में तो उसने देखा कि जो से water में डूबने लगी थी दा बोत इस टायल sinking रखा द한다 क्वैट 10 कैंट वाटर के डूबने लगी थी people फेल इन्टू दा वाटर जो लोग थे वो वाटर पानी में गिर गया दा इल्डर्स कुट स्यूम जो बड़े लोग थे वो तैर सकते थे बट वन आप देम वाज इसमाल चाइड रही कुड नौट स्यूम पर उनमें क्या एक छोटा बच्च था जो की तैर नहीं सकता था उन्होंने मदद के लिए आवाज दी हर्स साथ चिल्डरन इन दा वाटर हर्स ने कहा उस बच्चे को पानी में देखा हर्स जम्ट डाउन फ्रॉम दा बिर्स हर्स गया वो ब्रीज से कूद गया कि ही की सवाम तूद बैंक विद रचाइल कर उस बच्चे के साथ कर नदी किनारे पर रागा ही तूग क्या हर्स बच्चे को उसके पिता को दे दिया पुपोल प्रईजे हम लोगों ने उसकी प्रसंस की हर्स कूट कर है करें लीज ही सेव्ध रच्च था हर्स के पास साहस इसलिए उसने बच्चों को बचा लिया That's all for today, next tomorrow Thank you